नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने current Heaven के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, थोड़ी सी वीकनेस है सेहत में, और वीकनेस का मतलब यह नहीं कि थोड़ा सा मैं वीक हूँ, नहीं वीक नहीं हूँ, थोड़ी सी गले में खर्राहट और खांसी की थोड़ी सी दरकरार है, वह सही हो जाएगी धीरे धीरे, लेकिन थोड़ा सा कोऑपरेट करिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा। आपके जो Hindi topic wise topic wise जो सीरीज चल रहा है उसका यह उसी क्रम में सोलहवां लेक्चर है। आपने अगर अभी तक नहीं देखा है टॉपिक वाइज सीरीज तो देख लेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके सारे एग्जाम्स के लिए, बहुत ही बेहद बेहद इंपॉर्टेंट है कह लीजिए, चाहे वो आप UPTET देने वाले हो, चाहे CTET देने वाले हो, चाहे कुछ कोई भी सा एग्जाम हो। तो आज उसी के क्रम में हम आज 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 हम लोग पढ़ेंगे 170 प्लस क्वेश्चन रस के, रस से केवल 170 क्वेश्चन, केवल नहीं पर्याप्त हैं, पर्याप्त इसे बोला जाता है। सारे टॉपिक्स हो गए, हिंदी के बेसिक क्लासेस का भी प्ले प्लेलिस्ट में सारे आपको मिल जाएंगे, मैथ के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में आकर मैथ में अपना ढूंढ लीजिए, सब कुछ मिल जाने वाला है आपको, हर एक सब्जेक्ट मिल जाएगा, जिस सब्जेक्ट की आप दरकरार, जिस सब्जेक्ट की आप डिमांड करेंगे सब मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि रस क्या होता है। बेसिक तो पढ़ा दिए हैं, लेकिन फिर से एक बार दो मिनट के लिए देख लेते हैं। तो उसमें रस क्या होता है, अगर आपसे पूछा जाए तो रस क्या होता है तो आप क्या बताएंगे। जिस प्रकार से भोजन जब जिस प्रकार से भोजन जब मुंह में डाला जाता है तब अनेक प्रकार के स्वाद आते हैं, प्राप्त होते हैं भाई, ठीक उसी प्रकार काव्य के पढ़ने से <coughs> हमें अनेक प्रकार के आनंद की अनुभूति होती है, उपलब्धि होती है, है ना। अर्थात हमारे हृदय में एक ऐसे अनिर्वचनीय भाव का संचार होता है जो हमें बहुत ज़्यादा एक आनंद का स्वरूप देता है, बस उसी को अलंकार कहते हैं। वह सब अलंकृत रस से ही होता है। देखिए दोस्तों, अगर बात करें मेन की, रस का सर्वप्रथम उल्लेख किसने करा था तो बता देंगे भरत मुनि, बहुत फेमस है साथियों, आपने पता होगा, भरत मुनि ने किया था। नाट्यशास्त्र में यह सूत्र दिए थे एक, विभाव, अनुभाव तथा व्यभिचारी भावों का संयोग से एक सूत्र बनाए थे। वही रस सदा, वही रस जो है दशा ही हृदय में अस्थाई भाव कहलाती है। जो रस की दशा होती है उसे अस्थाई भाव उन्होंने कहा था। और भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में आठ रसों का ही उल्लेख किया है, लेकिन आपको यहाँ पे ग्यारह हम पढ़ाएंगे, ग्यारह की ग्यारह आप देखेंगे, घबराइएगा नहीं। इन्होंने दोस्तों सबसे पहले निम्नलिखित एक तरह से कह लीजिए कि आवश्यकता के अनुसार इसे परिभाषित किया, जैसे कि विभाव, अनुभाव, संचारी भाव और अस्थाई भाव, ये सारी बातों में इन्होंने इसको डिवाइड किया है ना। तो इस तरह से अगर हम कहें दोस्तों कि अनुभाव बेहद इंपॉर्टेंट है। जैसे अनुभाव का मतलब क्या, अनुभाव का मतलब जैसे गुस्से से मुंह लाल हो जाना, ओंठ का फटना, दिल धड़कना, है ना, नथुने फूल जाना, यह सब क्या है, एक तरह से व्यंजन है किसके, अनुभाव के, याद रखेंगे साथी। आलंबन विभाव की बात करें, जिसके ऊपर उस भाव का उत्पन्न होना है, है ना, जैसे कि श्रृंगार में नायक नायिका परस्पर आलंबन विभाव करते हैं, तो यह क्या है हमारा आलंबन विभाव। उद्दीपन का मतलब जैसे चांदनी, सुगंध, माला, इस तरह जैसे बात करें, जब आप दोनों दो नायक और नायिका प्यार करते हो तो उसमें चांदनी रात हो तो आप लोग कहते हैं हाँ बहुत ही अच्छा सुहानी रात है, मस्ती का रात है, अच्छी रात है। वो मस्ती का रात नहीं है, सिर्फ आप लोग के लिए मस्ती की रात है, क्योंकि आप लोग नायक नायिका और किसी दूसरे शब्दों में किसी दूसरे रस में विलीन हो, है ना। सुगंध, अगर कोई सुगंध आ जाए, आप प्यार करते रहो, प्रेम करते रहो, उसी समय कोई महक सी खूबसूरती या फिर अगरबत्ती की या फिर कोई सी खूबसूरत आ जाए, तब भी आप कहते हो वाह क्या खूबसूरत है, बालों का क्या खूबसूरती सुगंध आ रहा है। तो इस तरह की जो भाव आप बोलते हो या फिर उनके लिए गजरा माला ले जाना, ये सब सारी चीज़ें क्या हैं, एक उद्दीपन है प्रकट करने का, प्यार को प्रकट करने का, दिखाने का, है ना। इसी प्रकार इसी क्रम में अनुभाव, अनुभाव ने बताया जैसे कि गुस्सा होना, प्यार को प्रकट प्रकट करने के लिए बहुत सारे व्यंजन होते हैं, आलंबन होता है इसे, है ना। आलंबन की बात करें, अनुभाव होता है जो, जैसे कि बात करें फूल जाना, नथुने फूलना, गुस्सा होना, है ना, प्रेम में पसीना आ जाना, दिल धड़कना, ये सब क्या है, ये सब के सब अनुभाव हैं, है ना। <coughs> एक और है संचारी भाव। संचारी भाव की अगर बात करें साथियों, जो भाव अस्थायी भावों के सहायक रूप में अगर उनमें मिल जाते हैं उसे संचारी भाव कहते हैं, है ना। भरत मुनि ने यह संचारी भाव जो है उसको तैंतीस प्रकार माना है। तो याद रखना, अभी क्रम में आएगा, आप देखेंगे कि पूछा गया है संचारी भाव कितने प्रकार के होते हैं भरत मुनि के अनुसार, तो आप बताएंगे तैंतीस। सेम अस्थायी भाव भी होता है। अस्थायी भाव का मतलब रस की उत्पत्ति मन की भिन्न भिन्न प्रवृत्तियों से होती है, है ना। विभिन्न प्रकार की आवृत्तियों से विविध रसों की उत्पत्ति होती है, इन प्रवृत्तियों को रस का स्थायी भाव कहते हैं, है ना। बहुत सारे, जैसे कि बात करें अस्थायी भावों के प्रकार कितने हैं, तो आप कहेंगे सर <coughs> सॉरी, थोड़ा सा कॉपरेट करिएगा, है ना, लेकिन हम आपका क्लास नहीं बंद करेंगे, कॉपरेट करिएगा सिर्फ आप। अस्थायी भाव के प्रकार की बात करें तो आठ प्रकार के माने जाते हैं। पहला रति, हास, शोक, रौद्र, उत्साह, भय, जुगुप्सा और विस्मय। यह भरत मुनि के अनुसार माना जाता है, है ना। लेकिन अगर रियल में देखें रस के कितने भेद हैं, लक्षण सहित बताएं तो आप याद रखना रस के नाम के अनुसार उनका स्थायी भाव बहुत बार पूछा जाता है। जैसे कि श्रृंगार रस, इसका स्थायी भाव रति है। करुण रस शोक है, अद्भुत रस विस्मय है, रौद्र रस क्रोध, वीर रस में उत्साह, हास्य रस में हास्य, भयानक रस में भय, अस्थायी भाव बताया जा रहा है आपको। विभत्स रस में घृणा, निंदा। विभत्स का मतलब समझ रहे हैं, जैसे कि कहीं चील कौवे मंडरा रहे हो, मांस को किसी खा रहे हो, घिन्न बन, घिन्न बनना चाहिए उससे, मतलब घिन्न आ जाए, इस तरह की चीजें विभत्स रस कहलाते हैं। शांत रस का निर्वेद होता है। वात्सल्य रस बहुत महत्वपूर्ण है। स्नेह इसका स्थायी भाव होता है। स्नेह, स्नेह मतलब लगाव, प्यार, मोहब्बत। भक्ति रस अनुराग, याद रखना भक्ति रस का अस्थायी भाव क्या होगा, अनुराग होगा साथी। ये सारी चीज़ें हम तो पढ़ा रखे हैं आपको, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको ये इतनी चीज़ें हमने रिवीजन करा दिया तो आप कर सकते हैं। एक चीज़ आपको और बताते हैं, टोटल तो ग्यारह हो गए आपके क्या भैया, ये रस हो गए ग्यारह हो गए, आपको पता होना चाहिए। लेकिन भरत मुनि ने आठ ही रस माने हैं। शांत रस <clears throat> नौ रस को नौ रस माना गया है, मतलब शांत रस को लेकर नौ रस माना गया है। दसवां ग्यारहवां रस जो है साथियों, हमने बता दिया आपको वात्सल्य रस और भक्ति रस, ये जुड़ा है। तो इस तरह से अगर देखा जाए रियल में तो ग्यारह रस हैं और भरत मुनि के अनुसार देखा जाए तो आठ हैं, लेकिन सिर्फ शांत रस को <clears throat> ऐड कर दें तो आपका नौ हो जाता है। इस प्रकार से बताना आप। अब स्टार्ट किया जाए, क्वेश्चन की तरफ चला जाए। चलिए क्वेश्चन की तरफ मुड़ते हैं हम लोग, फटाफट करते हैं साथ ही, बस साथ बनाए रखना, लास्ट तक बने रहना, सारी चीज़ें आप कर लोगे, हंड्रेड परसेंट कर लोगे। चलिए <clears throat> स्टार्ट कर लेते हैं, बस कॉपरेट करना थोड़ी सी। अब देखिएगा, संस्कृत के किस कवि ने एको रस करुण एवं कहकर, एको रस करुण एवं कहकर करुण रस को समाज कहा है? बताइएगा किसने कहा है भाई? भवभूति। याद रखना साथियों, भवभूति ने कहा है। दोस्तों सारे प्रश्न आएंगे, हर एक लेवल के प्रश्न होंगे, आप लोग बस सॉल्व करते रहना, बताते रहना आपका स्कोर कितना रहा है। रसों के संचारी भावों की कुल संख्या कितनी है? अभी तो हमने बताया था कितना है भाई, तैंतीस। कितना साथियों? तैंतीस, twenty, thirty three, thirty three. याद रखना ये किसने बताया है साथियों? यह भरत मुनि के अनुसार है, थर्टी थ्री। किसका भाई? संचारी भावों की कुल संख्या। अभी आया था <coughs> जो हमने बताया। <coughs> वाक्य रसात्मक काव्यम काव्य परिभाषा के प्रस्तोता हैं, यह बताना है आपको कौन है? दंडी है कि भामह है कि विश्वनाथ है कि जगन्नाथ है? दोस्तों इसमें तो भामह और जगन्नाथ पंडित को काट दीजिए, ये दोनों लोग तो नहीं है। अब दंडी हैं कि विश्वनाथ जी हैं, इसमें कंफ्यूज होते हैं बच्चे बहुत ज़्यादा, तो याद रखना इसमें विश्वनाथ जी हैं। <clears throat> रस मीमांसा नामक आलोचना पुस्तक के लेखक हैं, बताइएगा भाई। फोर का राइट आंसर सी होगा। क्या होगा? सी। ये तो देखने से पता चलता है डायरेक्ट, इसमें प्रश्न कोई भी इसमें तुक्काबाजी या फिर कोई ऐसी चीज़ नहीं करनी है हमें कि आ, आपको माइंड में सेट हो जाए, नहीं। अगर आपको थोड़ा सा ट्रिक बनाने है, ट्रिक बना सकते हैं। रस मीमांसा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। <clears throat> देखिएगा रस, रस मीमांसा, मी से मी और माँ। देखिए माँ को सबसे ज़्यादा प्रेम करते थे कौन भाई? चारों भावों, चारों भाइयों में है ना, कौन सबसे ज़्यादा प्रेम करते थे? राम लक्ष्मण शत्रुघ्न भरत में सबसे ज़्यादा राम प्रेम करते। वैसे प्रेम सारे लोग करते थे, लेकिन हमको याद करना है सिर्फ ट्रिक। कौन करते थे? राम जी करते थे, रामचंद्र जी करते थे माँ को सबसे ज़्यादा। माँ से माँ, माँ, मासा, मासा, मासा कर लीजिए। मासा का मतलब एक तरह से मासी से भी आप बना सकते हैं, मासी या फिर माँ जैसी, है ना। तो जो उनकी माएँ थी, बड़ी माँ छोटी माँ, सबको वो प्रेम करते थे और सभी लोग उनसे प्रसन्न रहते थे, है ना। वो तो बात की बात है, कैकेयी जी बाद में रुष्ट हो जाती हैं और बाद में फिर से वह रोने लगती है उनके लिए जब दशरथ चले जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। इस तरह से ट्रिक बना लीजिए। थोड़ी सी कहानी मैंने बताई इस वजह से कि आपको याद हो जाए, यह हंड्रेड परसेंट आता है। रास मीमांसा किसका है भाई? बता देना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। किस रस की, किस रस का संचारी भाव उग्रता, गर्व, हर्ष आदि होता है? देखिए उग्रता, गर्व, हर्ष, हर्ष बताना किसका होगा? वीर रस का होगा, जाहिर सी बात है। उग्रता होना, हर्ष होना, गर्व फील करना, श्रृंगार का होगा? नहीं, रति होता है। रौद्र का होगा? बताना, रौद्र का होगा? रौद्र का नहीं होगा भाई। रौद्र का फिर क्या होगा बताना जरा। वात्सल्य का होगा? नहीं जी, किसका होगा? बी, पांचवे का बी राइट आंसर साथियों, बी आपका सही आंसर होगा, बी। चलिएगा आगे देखिएगा, आगे देखिएगा, इसमें नेक्स्ट छठा क्वेश्चन देखिए और सातवां देखिए, दोनों देखिए। छठा पहले बताइएगा, किस रस का संचारी भाव उद्दीपन विभाव, बादल की घटाएं, कोयल का बोलना, बसंत ऋतु आदि होता है। बादल की घटाएं, कोयल का बोलना बसंत ऋतु बताना शांत में होता है कि श्रृंगार में, तो काट दीजिए पहले। छठे का ए तो नहीं होने वाला है, बताओ ए होगा, शांत वात्सल्य अद्भुत करेगा, क्या होगा भाई? ए होगा। देखना जरा था, जरा सा देखना। कोयल का बोलना अगर उसमें रति की भाव हो श्रृंगार रस में, प्रेमी और प्रेमिका बैठे रहें, उसमें कोयल बोले, बसंत का माहौल हो, बसंत ऋतु की माहौल हो, बादल की घटाएं हों, वाह क्या प्रेमी होते हैं उसमें। तो इस तरह से थोड़ा सा सोचिए और उस चीज़ का जवाब दीजिए फील करके। चलिए अगला देखिएगा, राग है कि रूप है कि रस है कि जस है कि तन है। देखना फिर से देखना इसको, बहुत अच्छा लाइन लिखा हुआ, फिर से पढ़ते हैं। राग है कि <clears throat> रूप है कि रस है कि जस है कि तन है कि मन है कि प्राण है कि प्यारी है, बताना इसमें क्या होगा? श्रृंगार रस होना चाहिए। क्या होना चाहिए भाई? श्रृंगार नहीं, अद्भुत रस, क्योंकि उसमें देखिए क्या बोल रहा है, ये राग है कि रूप है कि रस है, क्या है, तन है कि प्यारी है कि प्राण है, क्या है, यानी कि उसमें अद्भुत रस। अद्भुत रस का जो अस्थाई भाव होगा कौन बताएगा भाई? अद्भुत रस का, अद्भुत रस का अस्थाई भाव विस्मय, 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 विस्मयादि बोधक, यानी एक्सक्लेमेटरी का साइन आप देखते हैं इस प्रकार से, वही विस्मय बोधक होता है, तो यह साइन लग जाता है उसमें, तो याद रखना ये अद्भुत रस। <clears throat> अच्छा, श्रृंगार रस का रति, वात्सल्य रस का, वात्सल्य रस का कौन बताएगा भैया अस्थाई भाव? वात्सल्य रस बहुत बार इसी तरह डायरेक्ट पूछा जाएगा, स्नेह होता है। शांत रस का, शांत रस का निर्वेद होता है। चलिए आगे चलते हैं। सोहत कर नवनीत लिए <clears throat> सॉरी धुतुकन चलत रेणु तन मंडित मुख दधि लेप किए, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है? देखिए, सोहत कर नवनीत लिए धुतुकन चलत रेणु तन पंडित मुख दधि लेप किए, है ना, इसमें हमारे समझ से क्या होना चाहिए बताना जरा। इसमें वात्सल्य रस होना चाहिए, वात्सल्य स्नेह, स्नेह की बात बताया जा रहा है ना, स्नेह से प्यार। देखिए तो रेणु तन पंडित मुख दधि लेप किए, है ना, दधि के लेप, दही की लेप किया गया उनके मुख पर, यानी कि इसमें स्नेह की भावना जताई जा रही है, स्नेह की भावना, स्नेह मतलब प्यार की भावना। यह ये श्रृंगार नहीं, यह प्यार तो दूसरा है, यह प्रेमी और प्रेमिका के साथ होता है, लेकिन यह स्नेह है, माता एक बेटे से करती है, कृष्ण भगवान अपने माता से करते हैं, इस प्रकार का स्नेह याद रखना। <clears throat> बड़े बड़े बड़ाई न करें, बड़े न बोले बोल, रहीमन हरी रहीमन हीरा सब कब कहे, लाख टके का मोल। वाह, बताना इसमें क्या बताना भाई, इस तो संज्ञा विश्लेषण आ गया। ऐसा इसमें बताना रहीमन द्वारा लिखित इन पंक्तियों में बड़े शब्द का प्रयोग जिस रूप में हुआ है वो क्या है। लेकिन बड़ाई हो गया, बोले हो गया, यह सब नहीं, बड़े जो यहाँ पे बड़े बड़े आया है ना दो बार, तो बताना बड़े क्या है। बड़े बड़ाई न करें, बड़े न बोले बोल, रहीमन हीरा सब कहे, लाख टके का मोल। बड़े तो यहाँ पर संज्ञा तो है नहीं, बताना संज्ञा है जी, वही तो है संज्ञा। बड़े मतलब किसी संज्ञा की बात हो रही भाई। <coughs> बड़े का मतलब आपकी मतलब वहां पर कोई पर्सन है जिसको बड़े से इंडिकेट किया गया है, बड़े बड़ाई ना करे, है ना, इस तरह से। बड़े न बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टके का मोल, याद रखना। चलिए आगे चलते हैं। निर्वेद अस्थाई भाव किसका है भाई? अभी तो बताया गया, निर्वेद मतलब शांत रस, निर्वेद मतलब क्या? शांत, शांत की बात किया जा रहा है यहाँ पर। भयानक किसका है बताना? भयानक का क्या है? भयानक का, भयानक का क्या होगा? भयानक का क्या होगा? भय होगा, याद रखना। शांत का क्या होगा? निर्वे, एक मिनट एक मिनट, शांत का क्या होगा भाई? एक मिनट रुकना, तो इसमें शांत रस का क्या होगा? निर्वेद होगा भाई, रुकना जरा, रुकना रुकना, हमने गलत टिक कर दिया, बोला सही लेकिन गलत टिक हो गया। शांत रस का निर्वेद होगा। रौद्र रस का, रौद्र का क्या होगा भाई? रौद्र का क्या होगा? रौद्र का क्रोध होगा, जाहिर सी बात है। करुण का क्या होगा? शोक होगा। भयानक का क्या होगा? भय होगा, है ना। इस तरह से इसका राइट आंसर शांत होगा, शांत का निर्वेद होगा। अगला देखना, विभावानुभाव्य विचारी संयोगाद्रस निष्पत्ति को किसने प्रतिपादित किया है भाई? ये डायरेक्ट बता सकते हैं आप, सीधे बताइए। इसका राइट आंसर भरत मुनि होंगे, भरत मुनि ही होंगे भाई। देखिए डायरेक्ट ऐसे वर्ड अगर आ जाए उसमें भरत मुनि तो भरत मुनि लगाइए, यानी तो वामन है तो वामन लगाइए, है ना। पहले भरत मुनि फिर उसके बाद वामन, अगर नहीं आता है तो भरत मुनि को टिक कर दीजिए। और ऑप्शन तो मतलब कि एक तरह से आपको नहीं आ रहा है उसका पहली बात है, और दूसरी बात है माइनस मार्किंग नहीं है तो आराम से आप नंबर पा सकते हैं। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव भाई कौन नहीं बताएगा, बताना जरा। श्रृंगार रस का स्थायी भाव कौन नहीं बताएगा, है ना, यही है ना। शोक किसका है? करुण रस का है। हास किसका है? हास किसका है बताना। हास हास्य रस का है भाई। उत्साह किसका है? उत्साह भाई, उत्साह किसका है भाई? जोश में भर जाना, वीर रस। विस्मय या आश्चर्य भाई यह अद्भुत रस है। विस्मय या आश्चर्य की बात करता है तो तेरह का जो राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? बी होगा, अद्भुत रस। अगला चलना, जो तुम्हारा, जो तुम्हार अनुशासन पावो, कंदुक इव ब्रह्मांड उठावो, कांचो घट जिमी डर। देखो पूरा नहीं पढ़ना, अब हम इतना पढ़ लिए तो हमें पता चल गया यह वीर रस का एग्जाम्पल है भाई। किसका एग्जाम्पल है? चौदह का राइट आंसर बी, है ना। एक मिनट पूरा पढ़ लेते हैं, इसमें वीर रस नहीं भी हो सकता है, पूरा पढ़ो तो इसको। कांचो घट जिमी डरो फोरी सको मेरु मूलक जमी जीम तोरी, जीमी तोरी। इसमें रौद्र रस की बात हो रहा है साथियों, इसमें वीर रस नहीं, वीर उत्साह नहीं दिख रहा है इसमें ना, उत्साह नहीं, वीर रस में उत्साह होता है, उत्साह नहीं दिख रहा है इसमें। यह रौद्र रस, रौद्र गुस्से में बोला जा रहा है साथियों, है ना, रौद्र रस। तो रौद्र रस का स्थायी भाव क्या होगा बताना जरा, क्रोध होगा, इसमें क्रोध से बोला जा रहा है ना। जो तुम्हारी अनुशासन पावो, कंदुक इव ब्रह्मांड उठाओ, इस तरह से बात हो रही है, यानी कि रौद्र रस। थोड़ा सा देखिएगा रौद्र और वीर में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हमें भी होता है, ऐसी बात नहीं है, और उसको थोड़ा सा एक दो बार पढ़ने के बाद वो सही हो जाता है अपने से। <clears throat> पहले देखिए इसमें क्या लिखा गया है। पंद्रहवां देखिएगा, निम्न रसों ग्रंथों में कौन सा काव्य एक प्रेम काव्य या श्रृंगार काव्य है? साथियों कल वाला भी पीडीएफ हमने नहीं दिया है, आज दे देंगे, और आज वाला भी पीडीएफ आपको मिल जाएगा। फिफ्टीन का राइट आंसर बताइएगा, पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा? ए होगा। विसल देव रासो, विसल देव रासो दोस्तों, रासो ग्रंथों में कौन सा काव्य एक प्रेम काव्य या श्रृंगार काव्य है? तो विसल देव रासो का याद रखना इसे ना। चलिए अब आ जाते हैं हम लोग यहाँ पर।
सोलह नंबर का प्रश्न देखिएगा, आप फटाफट थोड़ा सा तेजी से चलते हैं। सौ प्रश्न तक अगर हो गया तो ठीक है, और बाकी के अगर सेहत थोड़े से जवाब न दें, है ना, बाकी के ये सारे के सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। आप एक सौ सत्तर प्रश्न इसमें हैं, एक सौ सत्तर प्लस हैं, आप उसको डाउनलोड कर कर अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, रस सूत्र की अनुमतिवादी व्याख्या करने वाले आचार्य हैं। अनुमतिवादी व्याख्या करने वाले आचार्य का नाम बताइए। सोलह का राइट इसके साथ में डी होगा, शंकु को। बस इसको डायरेक्ट याद करिए, नहीं याद हो रहा है तो आपको याद करना है, किसी तरह याद करना है, बस डायरेक्ट। इसमें कोई भी हमको यह नहीं है कि आपको एक तरह से ट्रिक दे दें, ऐसा कुछ नहीं, ट्रिक फ्रिक नहीं होता है कुछ, आराम से याद करो आप। भरत मुनि ने रस सूत्र का विमोचन अपने किस ग्रंथ में किया है भाई? ये तो बहुत ही अच्छी, ये तो हमने बताया अभी आपको, पढ़कर ही बताया था, नाट्य शास्त्र में। किसमें? नाट्य शास्त्र में किया है भाई, नाट्य शास्त्र में। इन्होंने, इन्होंने क्या बताया है, आठ प्रकार के रस होते हैं, लेकिन मूल रूप से जो आपका देखा जाए शांत को ऐड कर दिया गया तो यानी कि नौ हो गया, लेकिन बाद में भक्ति आ गई, भक्ति आ गया, वात्सल्य आ गया, तो इस तरह ग्यारह रस हो गए, याद रखना। चलिए अगला देखिएगा, अनुभावों के कितने भेद होते हैं? अनुभाव की बात कर रहे भाई, अनुभाव के कितने भेद होते हैं भाई? अनुभाव के तीन ही भेद होते हैं ना, तीन भेद, सॉरी चार भेद होते हैं अनुभाव के ना, अनुभाव के चार भेद होते हैं साथियों, याद रखना, अनुभाव के चार भेद होते हैं भाई। <clears throat> इस तरह के प्रश्न आते हैं भाई, अनुभाव के चार भेद होते हैं और अस्थाई भाव, सॉरी संचारी भाव के तैंतीस होते हैं, तैंतीस माना गया है भरत मुनि द्वारा, तैंतीस, लेकिन अनुभाव का चार होते हैं। चलिए अगला चलते हैं। वीरों का कैसा हो बसंत में किस रस की सृष्टि हुई है? वीरों की कैसे, पहले ही पकड़ में आ गया है ना, पहले ही पकड़ में आ गया भाई, वीर रस, वीर रस का अस्थाई भाव उत्साह, सबको पता है, सबको पता है, हमें पता है, सबको पता है। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सिर मौक मुकुट मेरो पतो सोई, मेरो पति सोई। उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है बताइएगा। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई, जाके सिर मौक मुकुट मेरो पतु मेरी आ, मेरो पति सोई। यानी कि इसमें श्रृंगार की बात तो हो रही है, श्रृंगार की बात हो रही है, लेकिन थोड़ा सा इसमें वह वियोग वाला श्रृंगार है, याद रखना, है ना। तो यह चीज़ है, याद रखना। <clears throat> रति, इसका क्या है भाई? अस्थाई भाव रति। मेरी भव बाधा भरो राधा नगरी सोई, जा तन की साई परे श्याम हरित दुत होई। बताना ट्वेंटी वन का राइट साथियों, इसमें भक्ति है, इसमें क्या है? भक्ति है, भक्ति साफ साफ झलक रहा है भाई, भक्ति। बाधा हरो की बात हो रही है, भगवान से प्रार्थना किया जा रहा है यहाँ पर, है ना। साई परे श्याम हरित दूत होई, यानी कि भगवान से प्रार्थना किया जा रहा है, राधा नगरी सोई, पूरी जो राधा नगरी है सोई हुई है, और मेरी भव बाधा हरो, और उनका बाधा है वह रात भर जग रही हैं, इस प्रकार से उनका एक तरह से भक्ति है, भगवान से प्रेम कर रही हैं, भगवान से प्रार्थना कर रही हैं। तो याद रखना भक्ति रस, भक्ति रस का स्थायी भाव अनुराग, याद रखना। नेक्स्ट देखिएगा, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो नहीं कही। बताना, दुख की बात हो रही है तो यहाँ करुण रस की बात होगी, जाहिर सी बात है भाई, जहां पे दुख आ गया वहां पर करुण, करुण बाईस, बाईस का ए, ए करुण रस का अस्थायी भाव बताना, शोक याद रखना, श्रृंगार रस का रति, शांत रस का, शांत रस का भाई, शांत रस का निर्वेद, और कृष्ण रस, कृष्ण रस बताना क्या होता है, कृष्ण रस हमें तो नहीं सुना, कृष्ण रस कोई होता है।
वीर रस का स्थायी भाव बताइएगा। वीर रस का स्थायी भाव भाई किसको नहीं पता है, किसको नहीं पता है भाई? उत्साह लगाना जरा, आगे बढ़ना। यह तो हमारा शोक वाला किसका है भाई? शोक वाला हमारा करुण रस का है। भय, भय किसका है भाई? भयानक रस का है। निर्वेद किसका है? शांत रस का है, याद रहना चाहिए। वात्सल्य रस का स्नेह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, यहाँ से प्रश्न बनेगा, है ना। बहुत बार प्रश्न बनता है भाई, यहाँ से आपको याद ही करना है ये सारी चीजें। <clears throat> नेक्स्ट देखिएगा, विभत्स रस का स्थायी भाव अभी तो बताया गया, क्या होगा? विभत्स का जुगुप्सा। विभत्स मतलब कि एक तरह से ऐसी सारी चीजें हों जो कि बहुत घिन वाली हों, घिन भर जाए, अच्छी, इस तरह की सारी चीजें, यानी विभत्स रस, घृणा, निंदा जिसे बोलते हैं, याद रखना। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इसमें क्या होगा भाई? विभत्स रस का, विभत्स रस का क्या होगा? घृणा, जुगुप्सा तो नहीं होगा। जुगुप्सा किसका होगा भाई? जुगुप्सा दूसरे का होगा भाई ना, देखना जरा, जुगुप्सा ही इसका राइट आंसर है साथी, जुगुप्सा राइट है। चलिए जुगुप्सा सही भाई, क्यों हम कंफ्यूज हो रहे हैं, जुगुप्सा सही है, जुगुप्सा भी है, घृणा भी है, निंदा भी है, सबके सब इसके स्थायी भाव है। अगला देखना, रस के नाट्य तक सीमित, रस के नाट्य तक सीमित, रस के नाट्य तक सीमित रखने का सर्वप्रथम किसने विरोध किया था? नाट्य तक सीमित रखने का सर्वप्रथम किसने विरोध किया था? जो रस है, रस को नाट्य तक ही रखा जाए, इसका विरोध किसने किया था? इसका राइट आंसर बताना है। और 26 देखिए, वेणी संहार नाटक का अंगी रस है, वेणी संहार नाटक का अंगी रस है, हाँ बताना जरा। 25 का बताना पहले, 25 का क्या होगा? 25 का अभिनव गुप्त, अभिनव गुप्त ने दोस्तों सबसे पहले सर्वप्रथम इसका विरोध किया था। वेणी संहार का बताइएगा, 26 का राइट आंसर क्या होना चाहिए? ए होगा, वीर रस, याद रखना, वेणी संहार। काव्य दोनों बताइएगा, काव्य प्रकाश नामक ग्रंथ के प्रणेता हैं काव्य प्रकाश। दोस्तों ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बेहद इंपॉर्टेंट है, सबको आना चाहिए, सबको आ भी रहा होगा, बताना जरा। काव्य प्रकाश की बात हो रहा है, काव्य प्रकाश की बात हो रहा है, मम्मट जी, याद रखना साथी, मम्मट। इसको याद कैसे करेंगे? देखिए, प्रकाश मेरा भी नाम है और मम्मट, मम्मट, अब देखना ध्यान से, मैं मट गया, मैं मट गया, बोलते हैं ना मैं मट गया, किसके कहने से? प्रकाश के कहने पर, prakash sir के कहने पर। क्यों मट गया? क्योंकि हमें याद करना था, हमें पढ़ना था, मैं मट गया उसमें, मठ गया क्योंकि हम कोई चीज़ मठ लेते हैं जब, तो सारी चीज़ें हमें याद हो जाती हैं। मैं मठ दिया, मैं मठ गया या फिर मैं मठ दिया, हिंदी को पूरा का पूरा सिलेबस हमने मठ लिया, मठ लिया prakash sir के कहने पर, prakash sir के कहने पर हमने हिंदी का पूरा का पूरा सिलेबस मठ लिया, अपने दिमाग में मठ लिया। मठ बनाना होता है ना, मठ मतलब समझे, जो पिया जाता है दूध से बनता है भाई मट्ठा, वही मट्ठा, उसी के बाद मैं मट्ठा बना लिया, मठ कर लिया, इस तरह से याद कर लेना मठ, ठीक है। ममत प्रकाश का, प्रकाश, काव्य प्रकाश नामक ग्रंथ की प्रणेता है। विभत्स बताना, विभत्स रस का स्थायी भाव भाई कितनी बार आएगा विभत्स, बताना जरा, इसमें कौन अब चूकने वाला है विभत्स में, बताना कौन चूकेगा। विभत्स का भाई क्या होगा? जुगुप्सा, जुगुप्सा होगा भाई विभत्स का, जुगुप्सा फिर से आ गया, लो चलो आगे।
करुण रस के रस राजज्व का प्रतिष्ठा प्रतिष्ठापक हैं। भाई देख लो, ऐसे प्रश्न थोड़े से हार्ड हो जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यह देखिए तीस या देखिए, तीस का देखिएगा, वाक्य रसात्मकम का काव्यम किसका कथन है, बताइएगा, दोनों बताइए, उनतीस बताइए, तीस बताइए। उनतीस में दोस्तों सी होगा, उत्तरा रामचरितम, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाक्य, तीसवा नंबर क्या होगा, विश्वनाथ। याद रखना विश्वनाथ साथी मेरे, ऐसे प्रश्न आपको रटने हैं, सिर्फ और सिर्फ रटने हैं, क्योंकि हिंदी में कुछ ऐसे चीजें हैं जो हमको रटना ही है, उसको दिमाग में कोई भर नहीं सकता। देखना है, जैसे यह, इसका क्रम देखो कितना अच्छा प्रश्न है, बहुत ही अच्छा, मन खुश हो गया, सच बता रहे हैं। आचार्य भरत मुनि के बाद रस निष्पत्ति को लेकर मुख्य रूप से जिन विद्वानों ने रस के विषय में अपने विचार दिए हैं उनके नामों को, नामों का क्रम बताइए भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ रट लो, इसमें हम आपको डायरेक्ट आंसर बताते हैं, उसको रट लीजिए। देखिए सबसे पहले भरत मुनि आए, फिर भट्ट लोलट, भट्ट भट्ट लोलट आए, फिर भट्ट शंकुक, फिर भट्ट नायक, फिर भट्ट, फिर अभिनव गुप्त, इस तरह से। देखिए दो चीज पहले याद कर लो, भट्ट भरत मुनि पहले, फिर अभिनव गुप्त लास्ट में। अभी हमने ऊपर भी देखा था अभिनव अभिनव गुप्त जो है सबसे लास्ट ऐसे कवि हैं जो कि रस को कह लीजिए कि दोस्तों एक तरह से कटाक्ष किए थे रस पर, है ना, हमने देखा था अभी ऊपर एक, एक प्रश्न में। इसमें क्या है, सबसे पहले भरत मुनि आते हैं, फिर भट्ट लोलट, फिर भट्ट शंकुक, फिर भट्ट नायक। हम आपको याद कराते हैं, क ख ग घ अंग च छ च इ ट ठ आड़ा, इस तरह ये तो याद ही होगा आपको, याद होगा नहीं तो फिर याद कर लो भाई, भट्ट भट्ट को हटा दो, भट्ट तो सब में कामन है। लोलट शंकुक नायक, तीन चार बार बोलो, लोलट शंकु नायक, लोलट शंकु नायक गुप्त, लोलट शंकु नायक गुप्त, भरत मुनि पहले हैं ही भाई। चलिए एको रस, नेक्स्ट पढ़िएगा, एको रस करुणेव किस कवि की युक्ति है। नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या है, दोनों का जवाब दीजिएगा साथ में ही। सिंधु सेज पर धरावधु अब तनिक संकुचित बैठी सी, बताना, दोनों का आंसर बताना। पहले एक बत्तीस बताइए, बत्तीस का राइट आंसर क्या होगा, थर्टी टू का राइट आंसर क्या होगा, what is answer, give me फटाफट साथी बताइए। थर्टी टू का राइट आंसर भैया सी, क्या होगा भाई, सी होगा। एक बार मुझे भी देखने दीजिए, हाँ सी, भवभूति। एको रस करुणेव किस कवि की युक्ति है, तो भवभूति, मोस्ट इंपॉर्टेंट साथी, भवभूति हो गए, भरत मुनि हो गए, है ना, ये सब का मम्मट हो गया, मतलब मम्मट हो गए। तो इन सब की जो सारी चीज़ें बहुत बार पूछी जाती हैं, रिपीट होती हैं। हमने साहित्य का एक वीडियो दिया है, आपने नहीं देखा है तो देख लेना, उसका हमने पीडीएफ भी दे दिया current Heaven के टेलीग्राम चैनल पर, नाम से जुड़ जाइए, current Heaven है, जो रात में क्लास होती है, डाउट क्लास डेली रात में होती है, जो उसके नीचे हमेशा पिन होता है टेलीग्राम, वहाँ से आप आ सकते हैं, ठीक है ना। हमेशा जो रात में नौ बजे डेली डाउट क्लास होती है, कभी काल के नहीं हो पाती है कुछ तबीयत वगैरह के कारण, लेकिन जो डेली होती है वहाँ पर आप जुड़कर नीचे टेलीग्राम लिंक होता है, पिन किया गया होता है, आप जुड़ सकते हैं वहाँ से, ठीक है। सिंधु सेज पर धरा वधु अब तनिक संकुचित बैठी सी, बताना दोस्तों जो थर्टी थ्री है इसमें साफ साफ झलक रहा है व्यंजना है भाई। अगला देखना, रसा रसापकर्षका दोसा उक्ति किस आचार्य की है, बताना भाई। देख लो, अभी तो हमने बताया था किसको किसको याद करने के लिए बोला था भाई, बताना जरा किसको किसको याद करने के लिए बोला था। भरत और ममट और ममट और भवन को बोला था, नहीं विश्वनाथन, विश्वनाथ याद कर लेना चाहती है, विश्वनाथ का है। देखिए इसको याद कैसे करते हैं, रसापरसका दोसा विश्वनाथ। देखिए अगर दोष होगा तो आदमी कैसे किसी पे विश्वास करेगा? आदमी दोषयुक्त चीजों को विश्वास नहीं करता है, दोषयुक्त चीजों पर विश्वास नहीं करता है। एक बार जब आदमी का विश्वास उठ जाता है तो आदमी फिर उसकी तरफ आकर्षित कभी नहीं हो सकता। अगर वो सच भी बोल रहा है आदमी तो कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, मतलब कि नेवर, कभी उसके तरफ आकर्षित नहीं होता। यह रियल लाइफ से भी जुड़ी हुई सारी चीजें हैं और यह यहाँ पर आपके टिक भी हैं, याद कर लेना। दोष तो दोसा विश्वनाथ, याद कर लेना दोस्तों, दोसा विश्वनाथ। अगला देखना, ये तो हम नहीं कहते हैं कि जो हमारे यहाँ पे ट्रिक है वह बिल्कुल एग्जैक्ट ट्रिक है, या फिर कह लीजिए कि कोई लॉजिकल, मतलब कि एक तरह से कोई यह नहीं है कि आपको वह ट्रिक अच्छे लगे, हो भी सकता है नहीं लगे, तो इसके लिए हम क्षमा, क्षमा योग्य हैं, आप क्षमा करिएगा, लेकिन हमारा कर्तव्य है भाई आपको याद कराना, और हम याद करा रहे हैं। आप जो भी समझे उचित समझे, बस आपके हित में सारी चीज़ें होती हैं। चीर जीवो जोरी जुरे क्यों न सने गंभीर, को घटी ए वृषभानुजा ए हलदर के वीर। साथियों बता देना, बता देना 35 का राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, सी व्यंजना संधि। भाई व्यंजना होगा, इसमें व्यंजना होगा मेरे यारों। दोहे में कौन सी शब्द शक्ति है? व्यंजना शक्ति है, देख लेना, अधिकतर व्यंजना होता है, याद रख लेना इसको, व्यंजना व्यंजना व्यंजना। साथियों यह अब ऐसा नहीं है कि आपको UPTET, UPSI, lekhapal में ही काम देगा, नहीं दोस्तों, सुपर टेट, BPSC, किसी भी एक सेक्टर के एग्जाम में बैठ जाओ आप, अन्यथा नहीं आएगा यहाँ से कुछ, याद रखना। इससे बाहर शायद ही कोई आए। बेसिक क्लास भी कर लिए, अगर टेस्ट लगा लिए सारे के सारे ना, हिंदी का, मैथ के सारे क्लास कर लिए ना, जो आपके पर्यावरण के क्लास चल रहे हैं, अभी 3 बजे चला था, कौन कौन देखा है बताना, मरुस्थल का कौन कौन देखा है? नहीं देखे होंगे कोई, नहीं देखा होगा भाई, कुछ ही बच्चे देखते हैं हम, लेकिन क्लास लाते हैं। हमें नहीं है यह कि हम कम बच्चे देखेंगे तो क्लास नहीं लाएंगे, क्लास लाएंगे, कम से कम जो 4-5 देखते हैं उनकी उम्मीद तो ना टूटेगी, वही लाएंगे 120, देख लेना। देखना 10-20 ऐसे, 10-20 क्या, हमारे से जितने जुड़े हैं बच्चे, कम से कम 1000 बच्चों का हम आपको मार्कशीट दिखाएंगे UPTET के बाद, अच्छे नंबर लाएंगे, अच्छे से मतलब अच्छा नंबर लाएंगे भाई। पढ़ रहे हैं, दिनों रात पढ़ रहे हैं, कुछ लोगों से बहुत ज़्यादा उम्मीद है, देखते हैं क्या करते हैं आगे। भाव शांति, भाव संधि और भाव सबलता का संबंध भाव कि किस भेद से है, बताना जरा। भाव शांति की बात हो रही है और भाव संधि की बात हो रही है, भाव सबलता की बात हो रही है। तो जो 36 का जो राइट आंसर होगा हमारे समस्या साथियों, इसमें संचारी भाव होना चाहिए। संचारी, अस्थाई भाव क्यों होगा? अस्थाई भाव नहीं हो सकता, इसमें संचारी भाव ही है, संचारी भाव। अस्थाई भाव, अस्थाई भाव, अस्थाई भाव, अस्थाई भाव, अस्थाई भाव तो दिया ही नहीं है, अस्थाई भाव दिया है मतलब अस्थाई भाव तो नहीं होगा, अस्थाई भाव हटा देना। इसमें संचारी भाव साथियों, है ना, क्योंकि इसमें भाव शांति, भाव संधि और भाव सबलता की बात कर रहा है, तो यहाँ पर संचारी भाव होगा। <clears throat> चलिए अगला देखिएगा, मुक्तिवाद के प्रतिपादक आचार्य हैं। मुक्तिवाद, मुक्तिवाद रस है, रस के संबंध में एक मुक्तिवाद है, उसके संपादक आचार्य कौन है भाई? थर्टी सेवन का जो राइट आंसर है साथियों सी लगा देना, भट्टनायक। कौन है? भट्टनायक, भट्टनायक, भट्टनायक भाई। मनहु उमगी अंग अंग छवि छलकै, तुलसी की इस पंक्ति में कौन सा शब्द शक्ति है बताना। व्यंजना थर्टी एट का, थर्टी एट का बताना, व्यंजना बस, और क्या भाई, व्यंजना सीधे लगाओ। अगला चलिए, आचार्य शंकुक द्वारा रस निष्पत्ति की व्याख्या का स्वरूप है। थर्टी नाइन का राइट आंसर बताइए, और यहाँ पर बताइएगा चालीस का। बनन में बागन में बगरो बसंत है, पद्माकर की इस पंक्ति का, पहले तो ये याद कर लीजिए पद्माकर का है, है ना, ये चीज यहाँ से याद कर लीजिए। इस अर्थ में इसका, इस पंक्ति का अर्थ शब्द की किस शक्ति से ग्रहण किया जा सकता है, क्या सकेगा बताना। फोर्टी का तो सब बता देंगे भाई। लक्षणा है यहाँ पर, लक्षणा की बात हो रही है, लक्षणा व्यंजना नहीं, लक्षणा की बात हो रही है। आचार्य शंकु का, शंकुक द्वारा रस निष्पत्ति की व्याख्या का स्वरूप है। थर्टी नाइन का जो राइट आंसर है साथियों क्या हो जाएगा बी, अनुमतवादी, अनुमतिवादी। आचार्य शंकुक द्वारा रस निष्पत्ति की व्याख्या स्वरूप है अनुमतवादी, और इसमें क्या है लक्षणा। अगला चलिएगा, आचार्य भरत ने किस रस की नाट्य प्रयोग में स्वीकार नहीं किया है? जो स्वीकारा है इन्होंने शांत को छोड़ के, इन्होंने बताया ना, हमने हमने बताया लास्ट में शांत, शांत का स्थायी भाव, शांत का निर्वेद, क्या होगा निर्वेद, निर्वेद, इसको छोड़ के बाकी के ये सब के सब, इसके साथ पांच और, करुण रस, अद्भुत रस, भयानक रस, श्रृंगार रस, रौद्र रस, वीर रस, हास्य रस और विभत्स रस, ये सब के सब इन्होंने माने हैं। यानी कि इस प्रकार से आठ इन्होंने माना है, लेकिन रियल में देखा जाए तो ग्यारह हैं। भक्ति रस, शांत, भक्ति रस और वात्सल रस बाद में जुड़े, शांत रस को इन्होंने नहीं माना रस, है ना। तो याद रखना इसमें क्या होगा, फोर्टी वन का ए होगा। काव्यदर्श, काव्यदर्श किसकी रचना है भाई बताना, बहुत ईजी है, आराम से बता सकते हैं, थोड़ा सा सोचेंगे विचारेंगे आराम से बता देंगे। दंडी का है, दंडी का, भरत मुनि का नहीं भाई, विश्वनाथ नहीं, क्या होगा दंडी, दंडी याद रखना। चलिए जुगुप्सा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जुगुप्सा, विभत्स, वही घिन भरना, छी छी, इस तरह से बातें करना, मतलब कि विभत्स होगा। जुगुप्सा यानी कि घृणा, निंदा, इस तरह से। अद्भुत किसका है भाई, अद्भुत, अद्भुत किसका है भाई, अद्भुत रस, अद्भुत किसका है, अद्भुत की बात करेंगे तो बताना जरा। अद्भुत का विस्मय, अद्भुत का विस्मय, करुण का शोक, शांत का निर्वेद, याद रखना, ये सारी चीजें याद होना चाहिए भाई। अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे, कौन थे तो भामा, कौन थे भाई, कौन थे, भामा थे, बताना जरा। फोर्टी फोर का जो राइट आंसर है साथियों क्या होगा, भामा, भामा, <coughs> भामा भाई सही है, और क्या। रसानुभूति के संदर्भ में उत्पत्तिवाद, भाई अभी तो आया था ऊपर, बताना आप कौन नहीं बताएगा, बताना। उत्पत्तिवाद सिद्धांत के जनक हैं, बताना अब कौन नहीं बताएगा, अभी तो ऊपर आया था, अब अगर नहीं बताए तो आपकी गलत गलती है दोस्तों। भट्ट लोलट बताया था ना, भट्ट लोलट, उसके बाद भट्ट, उसके बाद लास्ट में गुप्त थे, याद रखना, ये सारी चीजें हमने क्रम से बताया आपको।
अगला देखिएगा, काव्य शोभा शोभा करण, काव्य शोभा करान धर्मान लंकारान पृच्छते, उक्त के लेखक हैं, बताइएगा। आपके लिए संस्कृत की भी व्यवस्था की जा रही है, बहुत जल्दी UPTET के लिए संस्कृत की भी हम करेंगे, घबराना मत। 28 तारीख से पहले पहले आपके दो क्लास संस्कृत के लगा देंगे हम, चाहे वो 25 को आए चाहे 24 का आए, आएगा जरूर, लेकिन याद रखना, विश्वास रखना, जो कहें होगा। काव्य शोभा करण करान धर्मान लंकारान पृच्छते के लेखक हैं भाई, बताना। 46 का जो राइट आंसर है साथियों सी, आचार्य मम्मट। रंगमंच पर गर्दे के पीछे का स्थान क्या कहलाता है? गर्दे के पीछे का, गर्दे नहीं पर्दे, है ना, <laughs> पर्दे के पीछे का बताना। रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान क्या कहलाता है साथियों? 47 का जो राइट आंसर है साथियों बताना सी होगा, नेपथ्य कहलाता है, नेपथ्य। चलिए अगला चलते हैं। <coughs> आलवार का अर्थ क्या होता है? आलवार, आलवार क्या है साथी? 48 में आलवार बताइए, और नीचे क्या है, आलवार भक्तों की संख्या कितनी मानी गई है? देखिए दोनों प्रश्न अपने आप में बेहतरीन हैं, बेहतरीन शायद ही कोई बच्चा बता पाए, जो बच्चा बता लेगा वो बेहतरीन बच्चा होगा, बेहतर नहीं बेहतरीन, वो तो 30 में 30 लाने वाला है हिंदी में, याद रखना। किसी भी एग्जाम में बैठ जाए वो 30 में 30 बताएगा। 48 का राइट आंसर बताना बी, ज्ञान, आलवार का मतलब ज्ञान होता है। और 49 का बताना, 49 का बताना सी, 49 का सी, 12। आलवार भक्तों की संख्या कितनी है? 12 है, और इसमें आलवार का मतलब होता है ज्ञान, याद रखना साथी, 12 ज्ञान, 12 ज्ञान। चलिए नेक्स्ट, अद्भुत रस भाई, अद्भुत रस का क्या होगा? अद्भुत रस का उत्साह होगा, नहीं काट दो, काट दो, काट दो, विस्मय होगा। ओम गणेशाय नमः, ओम गणपताय नमः, बताना जरा क्या होगा? 51 का जो राइट आंसर है साथियों सी, चतुर्थी, चतुर्थी विभक्ति। <coughs> देखिए इसमें संस्कृत के भी कुछ आ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं, वैसे संस्कृत हमें बहुत कम आता है, लेकिन पढ़ाने की कोशिश करेंगे, शायद पढ़ा लें आपको। न कांतमपि निभूषम विभति वनिता मुखम, इस युक्त के लेखक हैं, बताना। 52 का जो राइट आंसर है साथियों ए, भामा, भामा है, भामा कौन है भाई? भामा जी, थोड़ा सम्मानजनक है ये लोग, है ना। आगे देखिए, निम्न पंक्तियों में किस रस का निरूपण हुआ है? एक और अजर अजगर अजगर ही लखी, एक और मृगराय विकल वटोही विच ही पदयों मूर्छा खाए, है ना। देखिएगा भाई, मतलब कि एक पंछी है जो कि कहीं बैठा हुआ है, एक मृग, मृगराय मतलब कि बैठा हुआ भाई, जैसे एक कहानी आपने एक कहानी पढ़ा होगा छोटे क्लास में, एक पंछी रहता है, बैठा रहता है और वह प्रभु से प्रार्थना करता है। एक तरफ तो निशाना साधे हुए है हमको कौन, निशाना हमको साधे हुए है जो बरेली है, जो बलेरिए हैं, जो शिकार करते हैं, और एक तरफ अगर मैं उड़ गया तो ऊपर बांझ बैठा है, मुझे खा जाएगा, है ना। तो यह अद्भुत, इसे कौन सा रस कहेंगे बताना जरा, इसे कौन सा रस कहेंगे? 53 का।
एक आएंगे भाई, भयानक रस, भयानक भाई, भयानक रस है भाई, भयानक रस। भयानक रस में एक अद्भुत की बात किया जा रहा है, अद्भुत की बात है, है ना। बाद में क्या होता है कि जो आदमी जो नीचे बरेली होता, बलेरिया होता है, वह निशाना जो साधा होता है उस पंछी के ऊपर, उसको सर्प आता है, काट लेता है उसको मनाने से। प्रभु के, जब प्रभु से मनाता है भाई वो पंछी, तो जैसे ही सर्प उसे काटता है और वह जो तीर बाण वह ताने हुए होता है पंछी पर, वह छूटता है और ऊपर जाकर जो बाज बैठा होता है उसे लग जाता है। इस तरह की कहानी आपने पढ़ा होगा, बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ होती हैं भाई, ये सब पढ़ना चाहिए, इस समय निकाल कर पढ़ना चाहिए। चलिए आगे देखिए, पहले फुर्सत से थोड़ा हो जाइए आप लोग, पेपर ऊपर दे लीजिए। फिर रस निरूपण के प्रथम प्रख्यात हैं, व्याख्याता है, व्याख्याता की बात कर रहे हैं भाई, बताना। रस निरूपण के भाई प्रथम की बात करेगा तो भरत मुनि लगाना है और कुछ नहीं लगाना है। कौन लगाना है? भरत मुनि लगाना है, याद रखना। लास्ट की बात करेगा तो गुप्त, लास्ट की बात करेगा तो गुप्त, याद रखना। चलिए अगले, अगला चलिए। आठ मास बीते, भैया इतने से तो हम बता दिए कौन सा है। आठ मास बीते जजमान, अब तो करो दक्षिणा दान, है ना, बताना भाई, इतने से पकड़ में आ गया, बस एक ही लाइन पढ़े समझ में आ गया। प्रताप नारायण मिश्र का है भाई, किसका है? प्रताप नारायण मिश्र का है साथियों। चलिए नेक्स्ट। विशेष रूप से जो भावों को प्रकट करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? विशेष रूप से, विशेष रूप से मतलब कि विशेष, आगे नहीं सोचना है, ज्यादा नहीं सोचना, ज्यादा सोचेंगे तो गलत करके आ जाएंगे, विभाव कहते हैं भाई। जब विशेष रूप से सोचा जाता है किसी चीज को, जो भाव को प्रकट करते हैं विशेष रूप से, उसे विभाव कहते हैं, याद रखना। संचारी भाव तो पता ही है, अस्थाई भाव भी पता है आपको, अनुभाव भी पता है, है ना। संचारी भाव मतलब कि तैंतीस बताया गया है, किसके द्वारा भाई? संचारी भाव मोस्ट इंपॉर्टेंट है साथियों। संचारी भाव तैंतीस बताया गया इनकी संख्या, इनकी संख्या भरत मुनि के अनुसार तैंतीस है। और अस्थाई भाव, अस्थाई भाव तो आपको पता है आठ भरत मुनि के द्वारा बताया गया है। रति, उत्साह, हास, भय, शोक, जुगुप्सा, रौद्र, विस्मय, ये सब के सब आठ हो गए। अगला चलना। <clears throat> श्रृंगार रस की दृष्टि से कृष्ण किस प्रकार के नायक हैं? कृष्ण जो है किस प्रकार के नायक हैं भाई? धृष्ट हैं कि अनुकूल हैं कि सठ हैं कि दक्षिण हैं? सत्तावन का जो राइट आंसर है साथियों क्या होना चाहिए भाई? बी, दक्षिण है, दक्षिण याद रखना। अद्भुत रस का स्थायी भाव भाई, अद्भुत का कौन नहीं बताएगा? विस्मय। अट्ठावन का राइट आंसर सी। चलिए अगला चलते हैं। निर्वेद शांत का, और जो आपका जुगुप्सा है भाई, एक मिनट, जुगुप्सा है, जुगुप्सा किसका है भाई? विभत्स रस का। विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, दोनों बताना है, नीचे देखिएगा दोनों बताना है। रस की निष्पत्ति होती है, किसका कथन है यह? यह कथन किसने दिया है भाई? 59 का जो राइट आंसर है साथ में क्या होगा? बी होगा भाई, भरत मुनि ने दिया है, भरत मुनि ने दिया है तो भरत लगाएंगे, साफ बात है। वाक्य रसांत रसात्मकम काव्यम किसका सूत्र है? अभी ऊपर आया था भाई, यह ऊपर आया था कि नहीं आया था? अब कौन गलती करेगा इसको बताना, विश्वनाथ जी का है ना, अभी तो ऊपर आया था। वाक्यम रसात्मकम काव्यम, इनमें से कौन सा, कौन शब्द भक्ति का भेद नहीं है? भक्ति का, सॉरी शक्ति का भाई, शक्ति, सॉरी भक्ति का नहीं बोला गया है, यहाँ पे शक्ति का बोला गया है, तो शक्ति का भेद नहीं है की बात किया गया है। दोस्तों देखना व्यंजना, अभिधा, श्रोता, लक्षणा। तो 61 में जो दोस्तों यहाँ पर आता है श्रोता या नहीं होता है शक्ति में, है ना, श्रोता नहीं होता है, इसका राइट आंसर ये होगा। शब्द शक्ति के कितने भेद हैं? जो शब्द शक्ति है इसके कितने भेद हैं? तो डायरेक्ट इसे याद रखिए, तीन भेद हैं। अगला चलिए, तुलसी रघुवीर प्रिया श्रम जानी है, बैठी विलंब लव कंटक काढ़ है, जानकी ना को नेह लाख्यो, तुलकी सॉरी पुलकी तनवारी विलोचन बाढ़ है। यह कौन सा रस है भाई? थोड़ा सा पढ़ लेना अच्छे से एक बार और। श्रम जानी है, बैठी विलंब लव कंटक काढ़ है, जानकी नाह को नेह लख्यो, पुलकी तनवारी तिल, विलो, विलोचन बाढ़ है। 63 का राइट आंसर क्या होगा बताना। तो सर श्रृंगार रस होगा, वियोग श्रृंगार रस इसमें हो जाएगा। क्या होगा? वियोग श्रृंगार रस की बात हो रहा है भाई यहाँ पर। चलिए अगला, <clears throat> श्रृंगार रस का जो अस्थायी भाव है रति होना चाहिए। रामचरितमानस में प्रधान रस के रूप में किस रस को मान्यता मिली है? अगला प्रश्न देखिएगा, आचार्य कुंतक में वक्रोक्ति के कितने भेद माने जाए माने गए हैं? बताइए कितने भेद माने हैं? तो दोनों का आंसर बताइए, पहले 64 का बताइएगा। 64 का जो राइट आंसर है साथियों ए। साथियों घबराइए मत, ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपको दे देंगे हम, मात्र 100 प्रश्न कराने वाले हैं यहाँ पर, 100 170 प्रश्न है पूरे पीडीएफ में, आप कर लेना, ठीक है, पूरा का पूरा। थोड़ी सी सेहत की वजह से हम नहीं करा पा रहे, नहीं तो हम पीछे हटते नहीं हैं, इतने याद रखना। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे current Heaven के नाम से। जितने क्लासेस दे दिए गए पर्याप्त क्लास हैं, पर पर्याप्त नहीं भरपूर क्लास हैं, इतना समझ लीजिए साथी। किसी भी एग्जाम में बैठो यार तुम, lekhapal का अगर आप पेट, पेट क्वालिफाई हो गए हो तो lekhapal में बैठना, UPSI के एग्जाम चल रहे हैं उसमें मिला लेना, कोई भी इससे बाहर आ रहा है क्या? कभी नहीं आएगा भाई, आ ही नहीं सकता। यहाँ तक BPSC जो बिहार पीसीएस का एग्जाम है साथी, आरएएस का एग्जाम है, इतने बड़े बड़े एग्जाम्स में इससे बाहर नहीं आएगा भाई, कहाँ से आएगा? TGT PGT सब कुछ तो हम दे दे रहे हैं आपको, बताओ, इससे बाहर नहीं आएगा, सब कुछ दिया जा रहा है, बस, बस, बस आप शेयर नहीं करते हो। पता है दिल दुख जाता है यार, शेयर कर दो मेरे लाल, मेरे लाल, जो शेयर करते हैं हमें पता चल जाता है, ऐसा मत समझिए नहीं पता चलता, कुछ ही बच्चे शेयर करते हैं, नाम नहीं पता चलता लेकिन नंबर पता चल जाता है, नंबर कितने बच्चे शेयर कर रहे हैं। <clears throat> आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति के कितने भेद माने हैं, कितने भेद माने हैं बताना जरा। वक्रोक्ति के 65 का जो राइट है साथियों, ऐसे प्रश्न तो कठिन होते हैं लेकिन याद रखना छह भेद माने हैं। रस निष्पत्ति के संबंध में चित्र तुरंग न्याय के संस्थापक आचार्य हैं। इसे कान में लगाकर दो से तीन बार सुन लीजिए, जितने क्लासेस आपको दे दिए गए सारे सब्जेक्ट के, भाई एक बार आप फेयर बना लिए हो अच्छे से, एक दो बार सुन लो, फिर देखना उसका जलवा एग्जाम में देखने को मिलेगा। बारूद बारूद फोड़ोगे वहां पे, बारूद सीधे मार दोगे उड़ा के। बताना रस निष्पत्ति के संबंध में चित्र तुरंग न्याय के संस्थापक आचार्य हैं। 66 का जो राइट आंसर है मेरे मित्रों क्या होगा? बी होगा, शंकुक। अगला देखना, केशव कहीं न जाए का कहिए, देखत तब रचना विचित्र अति, समुझी मन ही मन रहिए। इसमें कौन सा रस है भाई, बताना जरा। देखिए यह देखने से पता चल रहा है। 67, 68 का बताइएगा, पढ़ लीजिए एक बार और उसे। 68 का देखिए, एको रस करुण करुण एवं, निम्नलिखित में से किसका कथन है, बताना जरा। 67 वाले बताइए, एक बार फिर से पढ़ते हैं 67 को। केशव कहीं न जाए का कहिए, देखत तब रचना विचित्र थी। विचित्र की बात आ गया तो अद्भुत लगा देना, बस कुछ नहीं, अद्भुत लगाना, अद्भुत अद्भुत अद्भुत। अद्भुत का दोस्तों अस्थाई भाव क्या होगा? अद्भुत रस का, अद्भुत रस का अस्थाई भाव क्या होगा? विस्मय होगा, याद रखना। विस्मय, विचित्र ये सब आते हैं ना, तो वहां पर हम अद्भुत ही लगाएंगे बस। शांत रस का निर्वेद, भक्ति रस का बताना, भक्ति रस का अनुराग और करुण रस का शोक। एको रस करुण <clears throat> करुण बताना जरा, ये किसका है, किसका है, किसका कथन है? 68 का जो राइट आंसर है मेरे प्यारे मित्रों, बी लगाना, भवभूति का है। चलिए नेक्स्ट। आलंबन और उद्दीपन विभावों के कारण उत्पन्न भावों को बाहर प्रकाशित करने वाले कार्य कहलाते हैं। बाहर प्रकाशित करने वाले आलंबन और उद्दीपन विभावों को। 69 का यह नहीं बताओगे तो भैया बताओ क्या पढ़ रहे हो, अनुभाव कहते हैं ना, अनुभाव कहते हैं। अगर आप अभी भी नहीं क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं साथ ही, अगर 100 प्रश्न हम करा रहे हैं आपको, 100 में से अगर आप 80 कर ले जाते हैं तो आप बेहतरीन नहीं बेहतर हो, सबसे बेहतर हो। बेहतरीन प्लेटफॉर्म से जुड़िए, अच्छे से सारी चीजें करिए। रस संप्रदाय के प्रवर्तक हैं, रस, रस संप्रदाय के प्रवर्तक मान लीजिए भाई भरत मुनि। कौन है भाई? 70 का राइट आंसर भैया बी, भरत मुनि साहब। और कौन? सहद्र, सहृदय की बात हो रहा है यहाँ पर, सहृदय, सहृदय की अवधारणा किस संप्रदाय से संबंधित है? सहृदय की बात हो रहा है दोस्तों, तो रस से संबंधित है। 71 रस, रस से ही तो बात किया गया है भाई। रस, जिस प्रकार से आप भोजन करते हो तो रस स्वाद लेते हो ना, उसी प्रकार से अलंकृत होते हैं। जितने भी काव्य होते हैं ना, वह रस के बिना अलंकृत नहीं हो सकते, और अलंकार शोभा बढ़ा देता है उसका, है ना। तो अलंकार एक रह गया आपका टॉपिक, कल अलंकार खत्म कर देंगे, सारी चीजें आपको दे देंगे हम, एक एक चीज, एक एक टॉपिक आपको दे दिया गया, देख लो, बोल दो कौन से टॉपिक नहीं दिए गए हैं, कमेंट में कर देना। दोस्तों 400 हमने आपको ऐसे प्रश्न दिए हैं साहित्य के जो बहुत बार, अनेकों बार एग्जाम में आए हैं, और कुछ संभावित प्रश्न भी दिए हैं उसमें। पीडीएफ भी दे दिया गया है, कल वाला पीडीएफ नहीं दिया गया था हिंदी का, आज वाला भी पीडीएफ आपको दोनों एक साथ मिल जाएगा शाम तक, ठीक है ना, मतलब रात तक। कुरुक्षेत्र कविता में मुख्य रस कौन सा है? कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र की बात करेगा तो लगा देना वीर रस, 72 का वीर, बस भाई वीर, उत्साह, है ना, याद रखना उत्साह, मन का विश्वास। <clears throat> करुण को एकमात्र, करुण को ही एकमात्र रस किसने कहा है? करुण को ही एकमात्र रस किसने माना है? भाई इसमें भरत मुनि तो आएंगे नहीं, भरत मुनि आएंगे 73 के हैं, बताना भरत मुनि आएंगे? जी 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 यही आएंगे भाई। 8 इन्होंने माना है। 8 कौन कौन से? रति, उत्साह, हास्य, भय, शोक, जुगुप्सा, रौद्र, विस्मय, ये सब, यानी कि हास्य रस, भयानक रस, विभत्स रस, शांत को नहीं माना इन्होंने, वीर रस, रौद्र रस, अद्भुत रस, करुण रस, श्रृंगार रस, यह सब के सब भरत, भरत मुनि साहब के हैं। भरत मुनि के रस सूत्र के व्याख्यात्मक भट्टानायक के सिद्धांत का नाम है, बताना। 74 का राइट आंसर साथियों क्या है? क्या है? 74 का राइट आंसर क्या होगा? 74 का राइट आंसर बताना, और 75 भी बताना, दोनों बताना। 74 का राइट आंसर बताना।
क्या हो जाएगा 74 का भाई? भाई क्यों नहीं बता पाते हो, बताओ। भक्तिवाद है, वक्रोक्ति सिद्धांत, बताओ ऊपर आया था कि नहीं आया था, बताना। आया था भाई। अगर आप अब भी नहीं बता सकते हो, प्रश्न अगर वहां पे गलत हुआ था तो कम से कम यहाँ पे सही होना चाहिए। कुंतक, ये सब रिपीट होंगे, सब के सब रिपीट होंगे, देख लेना। अभिव्यंजनावादी सिद्धांत के प्रवर्तक हैं, अभिव्यंजनावादी सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? 76 का राइट आंसर आप क्लिक करिए, फटाफट करिए। 76 का राइट आंसर बी क्या होगा भाई? क्रोचो, क्रोचे, क्रोचे, क्रोचे। चलिए भाई अच्छा प्रश्न था और ऐसे प्रश्न बच्चे छोड़ के आ जाते हैं, है ना। आप करके जाओगे तो आप करके आओगे। रस सूत्र की व्याख्या करते हुए अभिव्यक्तिवाद की स्थापना किस आचार्य ने की थी, बताना जरा। 77 का राइट आंसर दोस्तों डी होगा, अभिनव गुप्त। अभिनव गुप्त, इन्होंने ही तो लास्ट में किया था, सबसे लास्ट में इनकी बारी आई थी, सबसे पहले भरत मुनि साहब थे, लास्ट में ये थे, याद रखना। भट्टा नायक, भट्ट, भट्ट लोलक, भट्ट लोलट दूसरे नंबर, बड़े पहले कौन थे? भरत मुनि थे, फिर भट्ट लोलट थे, फिर भट्टा नायक थे, फिर इसके बाद आपके कौन थे, एक और थे, फिर उसके बाद अभिनव गुप्त थे। ये इस तरह के क्रम है, आप इसे याद रखेंगे भाई। अगला देखना, रस गंगाधर में पंडित राज जगन्नाथ ने किस बादशाह की प्रशंसा की है? किस बादशाह की भैया देख लो, उनके सन भी लिखे हैं, हम आपको सन भी बता दें, कहिए तो सन बता देते हैं। देखिए यह 1526 से 1530 तक था। भैया हिस्ट्री तो हम घोल के आपको पिला देंगे, घबराना मत। पंद्रह वैसे ये सारे हम चीज़ें दे सके दे दिए हैं, आप देख लेना आकर। अभी सेपरेट वीडियो स्टार्ट हुआ है हिस्ट्री का, खत्म होगा, घबराना मत, वो सुपर टेट के लिए स्टार्ट किया है। बाबर का 1526 से पंद्रह सौ तीस, पंद्रह सौ तीस, इसके बाद आ जाता है हुमायूं। हुमायूं का 1530 से 1556, वैसे तो बीच में शेर शाह सूरी आता है, उसे दौड़ा दौड़ा मारता है। 1556 के बाद पंद्रह सौ सत्तावन अट्ठावन से साथियों आ जाते हैं अकबर। कब तक भाई? सोलह सौ, सोलह सौ छः तक। फिर उसके बाद 1606 से 1627 तक शाहजहां, सॉरी जहांगीर, जहांगीर आते हैं 1627 तक जहांगीर, जहांगीर सोलह सौ अट्ठाईस सत्ताईस के बाद सोलह सौ छप्पन सत्तावन अट्ठावन तक कौन रहते हैं भाई बताना, कौन रहते हैं? शाहजहां, है ना। फिर उसके बाद सोलह सौ सत्तावन अट्ठावन के बाद से लेकर, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सोलह सौ अट्ठाईस सत्ताईस से सोलह सौ अट्ठावन तक हमारे शाहजहां रहते हैं। इसके बाद औरंगजेब आ जाता है, 1707 तक रहता है। इसके बाद उत्तर मुगल काल स्टार्ट हो जाता है, है ना, आपको पता है उत्तर मुगल काल हम बताए हैं, सब कुछ बताएंगे, घबराना मत, ये हिंदी की क्लास है तो हिंदी ही पढ़ लेते हैं। 78 का जो राइट आंसर मेरे मित्रों क्या हो जाएगा? ए होगा, ए होगा शाहजहां। शाहजहां के काल का रस गंगाधर ने की बादशाह की उपाधि दिया, मतलब कि में पंडित राज जगन्नाथ ने किस बादशाह की प्रशंसा की है रस गंगाधर में? शाहजहां, क्योंकि शाहजहां के काल को ही हम क्या कहते हैं? भक्ति की काल, है ना, नहीं सॉरी स्थापत्य कला के काल कहते हैं, शाहजहां के काल को स्थापत्य कला के काल कहते हैं। और जहांगीर के काल को क्या कहते हैं भाई? जहांगीर के काल को क्या कहते हैं बताना जरा? भक्ति के काल, है ना, भक्ति का काल कहते हैं। उस समय चरमो चरमो सरम पे था, संगीत गान यह सब के सब, भक्ति नहीं, संगीत का काल, मतलब संगीत, उसमें गायन हो गया, बजाना हो गया, चित्रकला हो गया, बहुत अपने चरमो सीमा पे था जहांगीर के समय, है ना, याद रखना। अनुमतिवाद की अवधारणा किसकी है? अनुमतिवाद की अवधारणा किसकी है ये भी बताना। और यह बताना कल्पना काव्य का कौन सा पक्ष है, कल्पना काव्य का कौन सा पक्ष है साथियों। 79 का जो राइट आंसर है साथियों ए होगा, शंकुक। इसके बाद कल्पना काव्य का कौन सा पक्ष है, तो कल्पना की बात करें साथियों तो बता देना 80 का राइट आंसर बी, बोध पक्ष है। कौन सा पक्ष है? बोध पक्ष। काव्य के पश्चात समीक्षा क्षेत्र में सर्वाधिक चर्चा किस तत्व के को लेकर हुई है, बताना जरा। 81 का जो राइट आंसर है साथियों क्या होगा, 81 का राइट आंसर बता देना। 81 का जो राइट आंसर मेरे प्यारे मित्रों डी होगा। क्या होगा भाई? कल्पना और व्यक्तित्व की, है ना, याद रखना। रस आखेटक के रचनाकार कौन है? एक बूंद सहसा मछली, ये हमने करा दिया है। आप जब देखे होंगे साहित्य का वीडियो तो उसमें आया था, लेकिन इसमें भी है रस में, तो रस से संबंधित ये लोग हैं, इस वजह से यहाँ पे पूछा गया है, बताना। रस आखेटक के रचनाकार हैं। 82 का जो राइट आंसर है साथियों सी, कुबेरनाथ राय जी हैं, याद रखना कुबेरनाथ राय जी। राय रस, राय रस, इस तरह से याद कर लेना भाई। कुबेरनाथ, नाथी लोग आठ आखेट खेलते हैं, आखेट का मतलब वही घोड़े पे चढ़कर मारना, आखेट करना, शिकार करना, है ना, जो पहले राजा महाराजा थे आखेटक थे। बताना कौन था जो आखेट खेलते समय, घुड़सवारी करते समय, घोड़े पर आखेट खेलते समय गिरकर मर गया था, बताना कौन था वह दिल्ली सल्तनत का कौन सा योद्धा था? सिकंदर था, सॉरी सिकंदर बोल रहे हैं, क्या नाम था, गुलाम वंश का था कोई, बताना जरा उसका नाम। एक बूंद सहसा मछली किस शैली की रचना है? एक बूंद सहसा मछली 83 का जो राइट आंसर साथियों ए होगा, यात्रा वृत्तांत भैया। भरत मुनि के अनुसार काव्य में कुल कितने गुण होते हैं? काव्य में कुल कितने गुण होते हैं भरत मुनि के अनुसार यह बताना है। इसके बाद आपको बताना है रस सूत्र का व्याख्यात्मक नहीं है, बताना इनमें से कौन रस, रस सूत्र का व्याख्यात्मक नहीं, यह तो है भाई, यह भी है, और भट्ट लोलट भी हैं, यह दोनों भी हैं, बताना कौन नहीं है इसमें। <coughs> ये दोनों तो नहीं होंगे आप में क्योंकि ये दोनों लोग हैं, इनका ये दोनों कट गया। अब बताना शंकुक हैं कि वामन है। भरत मुनि भी हैं, भरत मुनि सबसे पहले हैं, फिर भट्ट नायक भी हैं, है ना, भट्ट लोलट भी हैं, भट्ट उसके बाद भट्ट करके एक और है ना, क्या नाम है, भट्ट लोलट, भट्ट नायक और भट्ट करके एक और है। इसके बाद साथ ही आपके अभिनव गुप्त जी हैं और हमारे भरत मुनि साहब भी हैं। तो रस सूत्र के व्याख्यात्मक इसमें व्याख्याता कौन नहीं है? ऊपर वाला देखिएगा, भरत मुनि के अनुसार काव्य में कुल कितने गुण होते हैं? काव्य में कुल कितने गुण होते हैं? तीन होते हैं, पांच होते हैं, दस होते हैं, सात होते हैं, बताइएगा। 84 का जो राइट आंसर है साथियों ए होगा, दस होते हैं, काव्य में कुल दस गुण होते हैं। 85 का जो राइट आंसर होगा मेरे प्यारे में तो सी, वामन नहीं है दोस्तों, वामन नहीं। वामन पुराण आपने एक सुना होगा, बताएंगे कभी जब हम उसका हिस्ट्री में अध्ययन करेंगे तब। भरत मुनि के रस सूत्र में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? भरत मुनि के रस सूत्र में किसका उल्लेख नहीं भाई? व्यभिचारी का उल्लेख है, बताना जरा। विभाव है, अस्थाई भाव तो है ही, अस्थाई भाव इन्होंने आठ बताया है, आठ, एटी सिक्स का। <coughs> भरत मुनि ने अस्थाई भाव, अच्छा एक मिनट रुकना जरा, इसमें क्या पूछा, रस सूत्र में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? तो नहीं है तो अस्थाई भाव ही इसका राइट आंसर होगा। अस्थाई भाव का उल्लेख नहीं उसमें दिखता है ना। 86 में, 86 का जो राइट आंसर है साथियों ए होगा। अगला देखना, अगला देखना, मनोविश्लेषणात्मक शैली के उपन्यासकार हैं। देखिए बहुत सारे प्रश्न ऐसे भी हो सकते हैं, एक आध दो प्रश्न ऐसे भी हो सकते हैं हम गलत कर दें, तो आप लोग कमेंट कर दिया करें, उससे हम नेक्स्ट वीडियो में सुधार लेंगे या फिर वहीं पे कमेंट करके आपको संतुष्टिपूर्ण आंसर बता देंगे। अगर सही होगा तो ठीक है, अगर हमारा गलत होगा तो कोई बात नहीं, यह हो जाता है, मानविक स्वभाव है थोड़ा सा, अगर हम मशीन तो है नहीं, है ना। तो इतना मान के चलिएगा ninety nine point ninety nine point nine percent हम एक्यूरेसी के साथ आपको पढ़ाते हैं। एक आध प्रश्न सौ लाए हैं तो हो सकता है एक आध तो गलत हो जाए मुझसे, लेकिन इतना मान के चलिएगा कि 99.9% हम आपको एक्यूरेसी देंगे। मनोविश्लेषणात्मक शैली के उपन्यासकार हैं, भैया देख लीजिए, बहुत अच्छा प्रश्न है, बेहतरीन प्रश्न है। अगला देखना, संचारी भावों की संख्या कितनी है? तैंतीस है भाई, भरत मुनि के अनुसार देखा जाए तो संचारी भावों की संख्या तैंतीस है। मनोविश्लेषणात्मक शैली के उपन्यासकार हैं, 87 का जो राइट आंसर है प्यारे मित्रों मेरे दुलारों इला चंद्र जोशी जी, याद रखना भैया, देख लेना इसको एक बार। भरत मुनि ने अपभ्रंश को नाम दिया है, अपभ्रंश को क्या नाम दिया है साथियों, 89 का यह बताना है। और अगला बताना है आपको, हिंदी नई चाल में ढली सन 1817 ईस्वी में यह किसका कथन है, बताना जरा। अठारह सौ तिहत्तर, सॉरी अठारह सौ सत्रह बोल दिया ना, नहीं अठारह सौ तिहत्तर लिखा है भाई। 89 का जो राइट आंसर है साथियों क्या होगा, 89 का राइट आंसर सी होगा, देश भाषा। और 90 का जो राइट आंसर है साथियों क्या होगा, ए होगा, रामविलास शर्मा जी, याद रख लेना इसको, बेहतरीन प्रश्न है। भक्ति को रस रूप में प्रतिष्ठित करने वाले आचार्य हैं, भक्त को रस रूप में प्रतिष्ठित करने वाले आचार्य हैं, एक तो यह बताना है, एक तो आपको यह बताना है ध्वन्य का ध्वन्यालोक किसकी कृति है, दोनों बताना है, दोनों बताइएगा। 91 का पहले बताइए भाई, 91 का डी रूप गोस्वामी भाई बता दीजिएगा, धन्य धवन्य ध्वन्यालोक किसकी कृति है, कृति की बात कर रहा है तो बता देना जरा किसका है। अभिनव गुप्ता, वही जो रस का लास्ट विवरण दिए थे भाई। 92 का जो राइट आंसर साथियों डी, आनंदन वर्धनम व आनंद वर्धन, आनंद वर्धन याद रखना। अभिव्यक्तिवाद के प्रवर्तक हैं, अभिव्यक्ति के अभिव्यक्तिवाद के प्रवर्तक कौन है यह बताना है, प्लस यह बताना है निम्नलिखित में से कौन सा रस का अवयव नहीं है, रस का अवयव नहीं है, संचारी भाव है, विभाव है, भाव कहाँ से आ जाएगा, भाव नहीं है। 94 का राइट आंसर भाई ए होगा, ये भाव नहीं है भाई, संचारी भाव, अनुभाव, विभाव, अस्थाई भाव, यही सब तो हैं, लेकिन ये भाव कहाँ से ससुर आ गया इसमें, नहीं चार हैं सिर्फ, कौन कौन से, अनुभाव, संचारी भाव, विभाव, अस्थाई भाव। अभिव्यक्तिवाद के प्रवर्तक हैं, बताइएगा अभिव्यक्तिवाद के जो प्रवर्तक हैं साथी यह अभिनव गुप्त जी हैं, याद रखना अभिनव गुप्त जी, अभिनव गुप्त जी, भट्ट लोल्लट, यह सब के सब हमारे रस के ज्ञाता हैं, है ना, रस को बताने वाले हैं।
प्रवर्तक हैं एक तरह से कह लीजिए। नेक्स्ट देखिएगा, रस सूत्र विभावानुभाव, एक मिनट रुकिएगा, विभाना विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगा संयोगादश निष्पत्ति किस ग्रंथ में है भाई, बताना जरा। अगला देखना, भक्तिवाद किस आचार्य का मत है? भक्तिवाद भैया अभिनव गुप्त का है, अभी तो हमने पढ़ा, अभिनव गुप्त का है भक्तिवाद। 96 का राइट आंसर तो ए हो जाए। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, भट्टा नायक है, सॉरी सॉरी सॉरी, माफी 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 साहब, माफी माफी दीजिएगा, भट्टा नायक का भैया, भट्टा नायक का है। 96 का जो राइट आंसर है साथियों किसका है? या सी होगा इसका राइट आंसर। 95 का बताइएगा, 95 का राइट आंसर नाट्यशास्त्र भाई, ऊपर तो आया था भरत मुनि, नाट्यशास्त्र याद रखना। इनमें से कौन अनुभाव का एक भेद है? अनुभाव का भेद, अनुभाव का एक भेद है, अनुभाव का निर्वेद होगा। 97 का जो राइट आंसर है साथियों क्या होगा? आहार्य होगा। क्या होगा भाई? आहार्य होगा। ये थोड़ा सा अच्छा प्रश्न था और डिफिकल्ट है कहा जा सकता है इसको। 97 का डी। अगर आप इन सब प्रश्नों को कर ले रहे हैं ना तो मान के चलिए UPTET हो, CTET हो, सुपर टेट हो, और जो अदर एग्जाम के UPSI lekhapal के एग्जाम से अगर आप जुड़े हैं, कभी भविष्य में तो देना है तो मतलब फोड़ के आएंगे। लोकावृत्तना वृत्तानुकरण नाट्य में तन्मया तन्मया कृतम, यह कथन किस आचार्य का है बताना जरा। 98 का जो राइट आंसर है साथियों ए, क्या होगा? भरत होगा, याद रखना। 99 का काव्य तू जायते जातु कास्याचित प्रतिभावत, यह उक्ति किस आचार्य की है? किस आचार्य की है? 99 का राइट आंसर बताना जरा, बताना जरा किसका है? 99 का राइट आंसर बताना जरा, क्या हो जाएगा भाई? ए होगा, भामह, भामह याद रखना साथी। औचित्य रस सिद्ध सिद्धस्थ स्थिर काव्यस्य जीवतम, यह उक्ति किस आचार्य की है बताना जरा। सौ लास्ट प्रश्न है, हम आपको 170 प्रश्न इसमें है, आप 170 के 70 कर सकते हैं। हम आपके पीडीएफ इसको टेलीग्राम पे रात तक डाल देंगे, नाइट तक आराम से आप 10 बजे तक आ जाएगा आपके जो डाउट क्लास है उसके बाद। उसके बाद यह सारी की सारी आप ले सकते हैं पीडीएफ। जो पहले देखिए, आप जैसे ही क्लिक करेंगे साथी टेलीग्राम पर, वहाँ पर फाइल बनकर एक ऑप्शन आपको दिखेगा, डल कलर का होगा, ज़्यादा लाइट नहीं दिखेगा, तो नीचे देखना थोड़ा सा, उसमें नज़र दौड़ा लेना, फाइल कहीं लिखा है क्या। जैसे ही फाइल पे क्लिक करेंगे सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, चाहे environment के जितने पीडीएफ हमने दे दिया, चाहे आपका CDP के हमने सारे पीडीएफ दे दिया है, सब कुछ दे दिया है, सारे पीडीएफ दे दिए। अगर पीडीएफ से भी पढ़ लोगे ना मेरे लाल, तो अच्छा नंबर आ जाएगा, चाहे जिस भी सेक्टर में दो एग्जाम फोड़ के आओगे, फोड़ के। पर्यावरण का हमने दे दिया, बताना जरा पूरा हमने अ, इंडियन हिस्ट्री, इंडियन मतलब कि एक तरह से कह लीजिए इसका क्या बोलते हैं भाई, इंडियन ज्योग्राफी पढ़ा दिया है, आना प्लेलिस्ट में आना, वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ाया है, आना प्लेलिस्ट में, भरपूर दिया है भाई। पर्यावरण के क्लासेस अभी आ रहे हैं, पर्यावरण बहुत आएंगे, घबराना मत, सब कुछ आएंगे। औचित्य रस सिद्धत्स स्थिर काव्यस्य जीवितम, यह उक्ति किस आचार्य की है? सौवा का जो राइट आंसर है साथियों क्या हो जाएगा? सौ का सी होगा, क्षेमेंद्र का। साथियों यह 170 प्रश्न है, 170 के 70 है भाई, झूठ नहीं बोलना है हमें, ना ही प्लस ना ही एक सौ सत्तर प्लस है, यानी एक सौ इकहत्तर प्रश्न है। आप आपको दिखा देते हैं, लास्ट में आंसर भी होगा इसका, देखिएगा एक सौ इकहत्तर है क्वेश्चन यहाँ पर, लास्ट में आंसर भी है, सब कुछ आप कर सकते हैं। बस एक उम्मीद रहती है आपसे कि इसे शेयर कर दीजिए, जिससे कि और देखिए यह यूपीपीसीएल है, आपको हर जगह आया हुआ है, सब कुछ मिल जाएगा भाई। देखिए यूपीपी में आया हुआ, बीएड में आया हुआ है, सब कुछ हर जगह, हर जगह जो आए हैं प्रश्न। देखिए UPTET में, UPTET में देखिए ये सब। एक और अजगर ही लखी एक और मृगराय, विकट विकल बटोही बीच की ही परयो मूर्छा खाए। अभी ऊपर आया था कि नहीं आया था बताना जरा, बताना जरा भाई। करुण रस 160 का आया था कि नहीं अभी ऊपर आया था बताना। इसका भयानक रस है, इसका मतलब भयानक रस है, भय, भय दे उसमें है, डर है, डर की भावना है। आबकारी पुलिस परीक्षा और आपके UPTET 2017, मतलब देख रहे हैं ना, सारे प्रश्न पूछे गए हैं UPTET के, आप डाउनलोड करें। शोक किस रस का स्थायी भाव है बता देना, करुण रस का भाई, देख लेना। विभत्स रस का स्थायी भाव देख लो, सबसे ऊपर आपने कितना हार्ड हार्ड प्रश्न किया, नीचे देखो कितना इजी इजी प्रश्न है। विभत्स रस, विभत्स रस, विभत्स का जुगुप्सा होगा, मतलब घृण, घिन आना। श्रृंगार रस का स्थायी भाव बताना 57 का, 157 का श्रृंगार रस का भाई रति बताना, देखो कितना इजी प्रश्न है। भाव किसके हृदय में रहते हैं, भाव किसके हृदय में रहते हैं भाई, 156 का जो राइट आंसर है साथियों क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, आश्रय। देखिए टेट, यूपीपीसीएल, जेई कितने एग्जाम में पूछा गया, आप देख लो। 155 किस रस को रसराज कहते हैं, तो याद रखना हम लोग किस रस को रसराज कहते हैं, श्रृंगार रस को। किसको भाई, श्रृंगार रस को रसराज कहते हैं, क्योंकि उसी में रति होती है, उसी में प्यार का अनुभव होता है, उसी में एक तरह से हमको रस मिलता है, रस तो समझ सकते हैं रस किस प्रकार की रस है ना, प्रेमी प्रेमिका के बीच जो रस होते हैं ना वह उसी में मिलते हैं। तो भाई देख लो जो चीज़ें हैं आपके सामने, देखिए lekhapal में पूछा गया, मतलब हर जगह। तो इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करिएगा टेलीग्राम पर आकर, और आपको सारे के सारे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो वहाँ से, एक नहीं सब कुछ, हम आपको सब कुछ फ्री में देंगे, हर एक चीज़, हर एक सब्जेक्ट फ्री में देंगे साथियों। बस आप सपोर्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ो, हर समय आप यह सपोर्ट किया करो कि कम से कम डेली सर के लिए हम 10-15 बच्चों को जोड़ेंगे, बस यह मान लो, ठान लो। हर क्लास आपके लिए पड़ा रहेगा हमेशा के लिए, आपके नोट्स के रूप में चैनल पर है, प्लेलिस्ट में है, आप जब चाहो तब देखो, रिवीजन करो, कान में लगा के सुनो, कुछ भी करते रहो, कहीं जाते भी रहोगे तब भी आपके कान में लगा के उसे सुन लो, पीडीएफ डाउनलोड कर लो, पीडीएफ सेव भी नहीं करने की जरूरत है आपको अगर आप टेलीग्राम से जुड़े हैं तो। जब मन चाहे तब उसको खोल कर पढ़ लीजिए, फिर उसको उसी जगह रहने दीजिए, जिससे कि आपका स्टोरेज भी फुल नहीं होगा, है ना। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं डाउट क्लास में।